हेलो फ्रेंड्स आपका हमारी यूटीब चनल आपका हेल गुरू में स्वागते आज का हमारा विशर है डायबिटिस की ट्रीटमेंट किस तरीके से आप सुगर को कम कर सकते हो घर पर ही बहुती सिंपल एक्यूप्रेशर पोईट्स को दबा के हमारा मिशन है डायबिटिस को खतम करना है जड मूड से डायबिटिस को करिए खतम जड मूड से बहुती आसानी से बिना किसी दवाय का इस्तमाल किये आप डायबिटिस को खतम कर सकते हो यह मेरा आप से वादा है हमने आगे एक वीडियो बनाया था जिसमें पूरा डीटेल में हमने कौन-कौन से रीजन की वज़से डायबिटीज सोपोता है वह जाना था और वह रीजन में क्या-क्या सिंटम दिखते हैं हमारे सरीन में वह भी जाना था वहाँ पर हमने छे अलग-लग रीजन और इनके एक सबसे कॉमन रीजन है वह डिसकस किया था वह रीजन था इमोशनल रीजन और इनके सिंटम कुछ इस तरीके से दिखते हैं अगर यह सिंटम आपके सरीन में दिखते हैं और आपको डायबिटी से तो आपको यहाँ पर इस वीडियो में जो भी एक्यूपरसर पोइंट्स प्रान रखना है नियमीत exercise करनी है और अपना stress level भी कम करना है याने के प्रानयाम करना है अनुलों विलों नियमीत करना है क्यूंकि यहाँ पर emotional factor की बये से याने के stress level की बये से diabetes की सुरूआत होती है यह diabetes का पहला चरण होता है यहाँ से ही diabetes सुरू होती है इसलिए अगर आप इनको दबा सकते हो, इनको पुरी तरीके से खतम कर सकते हो, तो emotional factor में क्या होता है, हमारा stress level बढ़ जाता है, liver में जो energy का flow होता है, वो imbalance हो जाता है, इसलिए वहाँ पर heat बढ़ने लगती है, liver में heat बढ़ जाती है, इसलिए अलग-अलग emotional symptom हमारे शरीन में दिखते है, जैसे की depression आना, बात-बात पे गुस्सा आ जाना, एंगरनेस बढ़ जाती है, छोटी-छोटी बातों पर रोना आ जाना, छाती में भारीपन लगना, गैस बनना, बार-बार डकार आना, pre-menstrual symptom दिखना, menses irregular हो जाना, और आपकी जो जीवा होती है, अगर इनको mirror में आप देखते हो, तो वह फिक्की पड़ जाती है, तो इस तरीके से symptom अगर आपके शरीन में दिखते हैं, तो इनके related हमें treatment plan यहाँ पर कुछ इस तरीके से बनाना है, हमारे liver को सांथ करना है, यानि कि liver में जो energy flow बढ़ गया है, जो heat बढ़ गया है, उनको कम करना है, liver की energy flow नॉर्मल करना है, liver का function इपरू करना है, हमारे मन को सांथ करना है, और stress level कम करना है, अगर इतनी चीज आप करते हो, तो आपका जो emotional factor है, वह खतम हो जाएगा, आपका diabetes खतम हो जाएगा, तो यहाँ पर हम यह goal को अचीव करने के लिए, 6 acupressor points आपको सिखाने वाले है, इनके location बताने वाला हूँ, किस तरीके से दबाना है, वह सिखाने वाला हूँ, बहुती आसानी से आप यह point को सिख लोगे, इसमें जो पहला point है, वह point हमारे मन को सांथ करने के लिए दबाना है, यह point हमारे forum पर मिलता है, हमारी जो wrist line होती है, यहाँ से आपको 4 finger नीचे, middle पर यहाँ पर मिलेगा, यह point को इस तरीके से 2 मीड के लिए आपको दबा के रखना है, यहाँ पर सभी point आपको दोनों साइड पर दबाना है, और जबी भी आप point दबाने की सुरुआत करो, इनसे पहले आपको 2 गिलास पानी पी लेना है, फिर एक्यूपेसर थेरापी करने है, जब आप point दबा रहे होते हो, तब मन को सांत रखना है, और अपने breathe पर focus करना है, यह चीज़ खास ध्यान में रखनी है, तो यहाँ पर पहला point हमारे forum पर मिलेगा, wrist line से 4 उंगली नीचे जाना है, यहाँ पर आपको mid line पर मिलता है, यह point को 2 मीट दबाईए, दिन में 2 बार, इनके बाद का जो दूसरा point है, वह बहुती famous है, overall हमारे सरीर की गर्मी को कम करने के लिए, यह point बहुती काम लगता है, यह point हमें, हमारी index finger का जो हड़ी यहाँ पर होती है, हमारे thumb की जो हड़ी यहाँ पर होती है, वह 2 हड़ी के बीच में यहाँ पर जो corner बनता है, triangle बनता है, इनका angle आपको इस तरीके से पकल लेना है, यह point को आपको दबाना है, 2 मीट के लिए दबा के रखना है, दोनों side दबाना है, यह दबाने से हमारी overall heat कम हो जाती है, इनके बाद का जो तीसरा point है, वह हमारे liver के function को अच्छा करने के लिए, नॉर्मल करने के लिए दबाना है, यह point जहाँ पर हमारा liver होता है, यानि के right side पर, इस जगा पर liver होता है, वहाँ पर point मिलता है, हमारा जो nipple level है, nipple level से आपको 4 या तो 5 finger नीचे जाना है, दो पसलियों के बीच में, जहाँ पर आपको हलका सा दर्द होगा, tenderness मालूम पड़ेगी, वह point को पकल लेना है, फिर यह point को आप इस तरीके से दबा के रखें, दो मीट के लिए, अगर आप point को locate नहीं कर सकते हो, तो कोई बात नहीं है, नीपल से आप 5 उगली नीचे जाइए, वहाँ पर इस तरीके से आप 2-5 मीड के लिए मसाज कर सकते हो, तो यह point दबाने से liver आपका अच्छी तरीके से काम करने लगता है, इनके बाद का जो fourth point है, वह point हमारे liver के exact पीछे spine होता है, वह spine के दोनों side पर मिलता है, तो वह point को दबाने से हमारे liver के function पर direct impact होती है, प्रभाव पड़ता है, तो यह point को खुद दबाना थोड़ा difficult हो जाता है, इसलिए हमने आगे के वीडियो में एक tool बनाया था, वह tool आपको बना लेना है, इस तरीके से दो tennis ball को जोड़ के, ऐसा tool बना लेना है, इनको spine के पीछे रख के इनके उपर आपकी body को roll करना है, यह technique भी हमने आगे के वीडियो में जानी थी, इनकी link आपको मैं description box में दे रहा हो, तो वह वीडियो भी आप देखके यह technique सीख सकते हो, इनको जमिन पे रख देना है, फिर इनके उपर आपको लेड जाना है सिधा और spine को roll करना है, तो पीछे के जो points होते हैं, वह अच्छी तरीके से दब जाते हैं, 2-5 मीट के लिए यह kriya आपको करनी है, इनके बाद के जो दो point है, वह point हमारे foot में मिलेगे, उनको जान लेते हैं, तो foot में जो दो point है, उसमें जो पहला point है, वह point हमारे first toe और second toe के बीच में, आपको जो canal होती है, वह canal पर इस तरीके से उंगली को घुमाते जाना है, जहाँ पर यह 2 toe की हड़ी एक दूसरे से मिलती है, वहाँ पर यह point आपको locate कर देना है, यह point दबाने से आपका सरीर का stress level कम हो जाता है, सरीर का जो भी थकान होता है, वह कम हो जाता है, इसलिए यह point आपको काफी फाइदा देगा diabetes को कम करने में, यह point को इस तरीके से 2 से 3 मीट के लिए दबा के रखना है, इनके बाद का जो आखरी point है, वह दबाने से हमारे liver की गर्मी कम हो जाती है, इसलिए यह point आपको बहुती अच्छा results देने वाला, यह point भी आपको first और second के बीच में यहाँ पर मिलेगा, जहाँ पर उपर की dark skin और नीचे की white skin एक तुसरे से मिलती है, वह junction पर यह point को आपको इस तरीके से दबाना है, दो मीट के लिए ऐसे दबा के रखिए, deep breathing करिए, मन को सांत रखिए, और liver की गर्मी कम हो जाएगी, और आपका sugar level कम हो जाएगा, diabetes भी खतम हो जाएगा, तो यहाँ पर हमने 6 point के बारे में discuss किया, यह 6 point दबाने से हमारा जो goal है, जो treatment हमें करनी है, वह हमारी treatment हो जाती है, हमारा जो emotional factor है, emotional reason है, वह पुरी तरीके से हट जाएगा, और हमारे diabetes की जो सुरुआत है, वह सुरुआत में दब जाएगा, आपका treatment हो जाएगा, तो आशा रखता हो कि आपको हमारी information अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी है तो यह video को like जरू करिए, जादा से जादा लोगों तक share करिए, ताकि सभी को help मिल पाए, एशी अच्छी information के लिए आप हमारी चैनल को subscribe भी कर सकते हो, thank you for watching,